ओम श्री गणेशाय नमः। स्वागत है मित्रों आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanu Ki Duniya में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे धनु राशि वाले जातकों का 22 और 23 जून जून महीने के ये दो दिन आपके जीवन के कैसे रहेंगे। इन दो दिनों के दैनिक राशिफल के बारे में इस वीडियो में हम लोग पूरे विस्तार से जानेंगे। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं ये दो दिन आपके जीवन के कैसे रहने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी मित्रों से, भाई बंधुओं से, दोस्तों से विनम्र निवेदन है, रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे हमारे पहली बार आए हैं तो नीचे जो लाल बटन दिख रहा है उसको दबाइए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों जन्म कुंडली हस्तरेखा से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो नीचे जो नंबर दिख रहा है उस पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, कॉल कर लीजिए। कॉल नहीं लगता है या कोई रिसीव नहीं करता है तो आप व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं, वहाँ से भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, जानते हैं कैसा रहेगा ये दो दिन आपके जीवन का। दोस्तों ये दो दिन जो है उत्साहित रहना चाहिए आपको। इसमें प्रगति के नए उपायों के बारे में सकारात्मक खोज जारी रखिए। दोस्तों अपने आसपास का माहौल हल्का फुल्का रखिए, टीम को एकजुट रखिए और भविष्य की चुनौतियों के लिए मानसिक तौर पर मजबूत रखने का इन दो दिनों में आपको प्रयास करना चाहिए। इन दो दिनों में कारोबारी वर्ग को अपने साथ साथ वरिष्ठ जनों के अनुभव से भी लाभ मिलेगा। ग्राहकों को लुभाने के लिए स्कीम या ऑफर भी लाना आपके लिए लाभकारी रहेगा। लंबे समय से दूर हैं तो पुराने लोगों से हालचाल लेते रहिए। सेहत में कब्ज की समस्या परेशान कर सकती है। अधिक से अधिक पानी आपको पीना चाहिए, अन्यथा डिहाइड्रेशन की परेशानी इन दो दिनों में आपको परेशान कर सकती है। विवाह योग्य लोगों का रिश्ता आ सकता है कोई। ये दो दिन खुद को सकारात्मक रखें, ऊर्जा को सही दिशा में बनाए रखने का आपको प्रयास करना चाहिए, लाभ दिलाएगा। वर्तमान में नियमों का पालन अति आवश्यक है। कामकाज से लेकर स्वभाव की कमियों को दूर करके चलना चाहिए। ऑफिस में स्टाफ की कमी या नया प्रोजेक्ट शुरू होने के चलते पूरे दिन काम का दबाव बना रहेगा। दोस्तों इन दो दिनों में मानसिक तनाव और थकान उभर सकती है। नौकरी पेशा लोग जो हैं नए संपर्कों से लाभ ले पाएंगे। जनरल स्टोर का सामान जो है रखने वाले स्टॉक पूरा रखें। ग्राहकों का लौटना व्यापार के लिए निगेटिव हो सकता है। अनिद्रा रोगों को न्योता दे सकता है। परिवार से दूर हैं तो वीडियो कॉल पर इन दो दिनों में बात करिए और ज़्यादा अच्छा फील होगा अगर आप ऐसा करते हैं तो अच्छा भी लगेगा। दोस्तों ये दो दिन परिश्रम में जो है समर्पण को भी जोड़ना होगा, तभी सफलता से आप बढ़ सकते हैं आगे। ये दो दिन आजीविका को मजबूत बनाने के लिए कुछ नए रास्ते खोजने चाहिए। नौकरी कर रहे लोगों को आर्थिक मामलों को लेकर प्लानिंग करने की आवश्यकता है। अचानक बड़े खर्चे या खरीदारी की स्थिति बन सकती है।
सामाजिक कामों को लेकर सक्रिय रहें। किसी ज़रूरतमंद की मदद करने का अवसर भी आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, तो पीछे ना हटे। अगर ऐसा मौका इन दो दिनों में मिलता है तो उसकी हेल्प जरूर करें। दोस्तों, व्यवसाय में नई तकनीक के कारण आपको लाभ होगा। युवाओं को संगीत का बहुत ख्याल रखना होगा। अगर कहीं संगीत सुन सकते हैं, अगर मन ज़्यादा इधर उधर कर रहा है, भटक रहा है, मन नहीं लग रहा है, तो बैठ के संगीत सुन सकते हैं, इससे मन को शांति मिलेगी। इन दो दिनों में थायराइड के मरीज सजग रहें। महामारी को लेकर सुरक्षा उपायों को मतलब जो है कोई भी कमी न रखें। बाहर निकलते समय पूरी सावधानी आपको बरतनी चाहिए। दोस्तों, ये दो दिन जो है घर से संबंधित निवेश करते हैं अगर आप, तो आपके लिए लाभकारी रहेंगे। दोस्तों, ये दो दिन व्यवहार और वाक्य पटुता में हर कठिनाई को परास्त करने की क्षमता रहेगी। हालांकि अचानक धन का व्यय होता नजर आ रहा है। मानसिक तौर पर तैयार रहें। सॉफ्टवेयर क्षेत्र से जुड़े लोगों को नए प्रोजेक्ट पर काम करने का मौका इन दो दिनों में मिलेगा। व्यवसाय में संबंधों का संतुलन बनाकर रखें। कर्मचारियों के साथ विनम्रता के साथ आपको पेश आना चाहिए। किसी बात का गुस्सा जो है होकर कटु शब्द का प्रयोग ना करें। युवाओं को आजीविका के लिए नए धैर्य रखने की आवश्यकता है। विद्यार्थी कठिन विषयों पर अभ्यास बढ़ाएं। रक्तचाप के रोगों को अधिक मानसिक दबाव नहीं लेना चाहिए इन दो दिनों में। परिवार का कोई सदस्य बीमार है तो उसकी हर संभव मदद करें। दोस्तों, ये दो दिन जिस काम की शुरुआत करें उसको पूरा करने के लिए प्रयास में कोई कमी ना रखें। कला जगत से जुड़े लोगों को प्लेटफॉर्म मिलेगा अपना कला दिखाने के लिए। प्रदर्शन बेहतर बनाने के लिए जी जान आपको लगा देना चाहिए। ऑफिशियल मीटिंग के दौरान आपको इन दो दिनों में थोड़ा सजग रहना चाहिए। होम अप्लायंस का व्यापार आपको लाभ कमाने के लिए सजग रहें। सप्लाई चेन में कोई भी कमी ना आने दें। स्वास्थ्य उपकरण या दवाएं बेचने वालों के लिए समय ये दो दिन अच्छा है। युवा वर्ग करियर को लेकर चिंतित नजर आएंगे। स्वास्थ्य को लेकर वृद्ध लोग लापरवाही तो बिल्कुल भी ना बरतें इन दो दिनों में। जीवन साथी के साथ मतभेद होने की भी आशंका है। विवाद नियंत्रण से बाहर होने से पहले समाधान आपको कर लेना चाहिए। ये दो दिन आपके लिए उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। सकारात्मक और संयमित बने रहना होगा इन दो दिनों में आपको। ऑफिस में चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों को उपहार दीजिए। सहकर्मियों महिलाओं के प्रति जो है व्यवहार अच्छा करिए। अगर वह बॉस हैं तो आदर में कोई कमी मत लाइए। नौकरी पेशा लोगों को नई कंपनी से ऑफर इन दो दिनों में मिल सकता है। कारोबार को लेकर नए कॉन्ट्रैक्ट या समझौता भी होने की संभावना इन दो दिनों में दिखाई दे रही है। दोस्तों, दो दिनों में जिससे मनोबल बढ़ेगा, दूसरों की मदद के लिए तत्पर रहिए।
दो दिन स्वास्थ्य को देखते हुए ठंडे पानी का सेवन तो बिल्कुल भी ना करिए। पितामह की सेवा करने का मौका मिल सकता है, उनके स्वास्थ्य का पूरा ध्यान आपको रखना चाहिए। दोस्तों, ये दो दिन योग्यता पर भरोसा करना लाभकारी होगा। सकारात्मक रहें और दूसरों को भी मोटिवेट करें। परिवार में किसी सदस्य जो है खास तौर पर छोटे भाई की मदद की आवश्यकता पर बिना प्रतीक्षा किए सहयोग करिए। ये दो दिन वर्तमान परिस्थितियों के हिसाब से वरिष्ठ लोगों की सलाह से काम करिए, नहीं तो लाभ नहीं होगा। अगर ऐसा करते हैं, आप सलाह लेके करेंगे तो बेहतर परिणाम मिलेगा। दो दिन फाइनेंस का काम करने वालों के लिए अच्छी डील मिल सकती है। कारोबार के नए प्रपोजल मिल सकते हैं। पार्टनरशिप में काम शुरू करना चाहते हैं तो शर्तों और लाभ को लेकर तथ्यों को स्पष्ट कर लें। युवा सकारात्मक बने रहें। सेहत में महामारी को लेकर लापरवाही बिल्कुल भी ना बरतें। घरेलू संपत्ति में निवेश कर सकते हैं आप। आज के दिन दिमाग पूरी तरह सक्रिय रखें। आपसे मदद मांगने वालों को निराशा जो है निराश मत होने दें। अत्यधिक चिंतन आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। तनाव बढ़ने पर स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। तो वही दूसरी ओर कोई आध्यात्मिक पुस्तक आप इन दो दिनों में पढ़ सकते हैं, लाभकारी रहेगा। दोस्तों, एचआर डिपार्टमेंट में काम करने वाले नौकरी पेशा लोग हिसाब किताब को लेकर सजग रहें। कारोबारी इलेक्ट्रॉनिक सामान से अच्छा लाभ कमा पाएंगे। दोस्तों, इन दो दिनों में मेडिकल उपकरण, दवाएं या सर्जिकल आइटम का कारोबार करने वालों को मन मुताबिक लाभ मिलेगा। पार्टनरशिप में व्यवस जो है व्यवसाय करने वालों को भी आर्थिक प्रगति होती दिखाई दे रही है। दिन भर बाहर रहने वाले स्वास्थ्य को लेकर विशेष सजग रहें। परिवार में विश्वास को कमज़ोर आपको इन दो दिनों में नहीं पड़ने देना चाहिए। ये दो दिन चुनौतियां जो हैं अधिक दिख सकती हैं, लेकिन परेशान न हो, स्थितियां पुनः आपके फेवर में आएंगी। कार्यक्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए ऑफिस में परिस्थितियां जो हैं थोड़ी तनावपूर्ण होती दिखाई दे रही हैं। उच्च अधिकारियों से तनातनी की आशंका है। कारोबारी कानूनी कार्यवाही से संबंधित मामलों में सजग रहें। ये दो दिन प्रतिष्ठान संबंधित सभी कानून दस्तावेज पूरे रखें। चेकिंग आदि के समय परेशानी से बचे रहेंगे। दोस्तों, युवाओं को मेहनत का जो है फल इन दो दिनों में मिलेगा। बीमार चल रहे हैं युवाओं को अपना खान पान अच्छा रखना चाहिए। हालांकि स्वास्थ्य संबंधित मामलों को लेकर पूरी तरह सजग आपको रहना चाहिए। अपनों की सेहत की चिंता आपको रहेगी। परिवार में माहौल सुखद रहेगा। दोस्तों, ये जो दो दिन हैं, शुरुआत पूजा पाठ से करिए। पूरे दिन मन सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर रहेगा। कामकाज में आलस्य और लापरवाही बिल्कुल भी इन दो दिनों में नहीं बरतनी चाहिए। नौकरी पेशा लोगों के लिए नकारात्मक सूचना मिलने की भी आशंका है, फिर भी संयमित बने रहना होगा। ये दो दिन सहकर्मियों के काम की जिम्मेदारी भी मिल सकती है। नए लोगों से मिलते समय विनम्रता बनाए रखें। व्यापारी अधीनस्थों की मदद करें और धैर्य रखें। युवा वर्ग क्रोध पर नियंत्रण रखें। सेहत को लेकर कान में दर्द या इन्फेक्शन होने की भी आशंका इन दो दिनों में दिखाई दे रही है। घर के छोटे की संगति पर विशेष ध्यान दें। परिवार के बड़े सदस्य इस बात की निगरानी करते रहें, उस पर ध्यान रखें।
दोस्तों, ये दो दिन महत्वपूर्ण कामों को करते हुए चूक हो सकती है, इसलिए एकाग्रता बिल्कुल ना खोएं। किसी की मदद करने का मौका मिले तो हाथ से मत जाने दें। ऑफिस में भी सभी का सहयोग करें, मानसिक तौर पर तैयार रहें। अनजान व्यक्ति विश्वास पात्र बनकर आपको ठग सकता है। जल्दी किसी अजनबी पर भरोसा ना करें। दोस्तों, व्यापार चलाने के लिए अधिक मेहनत करनी पड़ेगी। पार्टनर के साथ विवाद की स्थिति पर संयम से काम लेना चाहिए और एकजुट बनाए रखें। युवा वाहन संभाल कर चलाएं, सावधानी से चलाएं। सेहत को देखते हुए आज दुर्घटना की आशंकाएं इन दो दिनों में दिखाई दे रही हैं, जो बड़ी चोट लगा सकती है, इसलिए सावधान होकर वाहन चलाइए। भाई को स्वास्थ्य संबंधित मामलों में सजग रहने की भी सलाह आपको इन दो दिनों में देना चाहिए। तो दोस्तों, ये था आपके दो दिनों का दैनिक राशिफल। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आप सभी से एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें, आसपास सफाई रखें, घर वालों का ख्याल रखें, साथ ही साथ अपना भी ख्याल रखें। ये दो दिन मंगलमय बीते, अच्छा बीते, शुभ बीते, यही कामना करते हैं। जय श्री राधे, जय भोलेनाथ, हर हर महादेव।